गुद्वानिंग बच्चो आज हम बात करेंगे बेसिक बोडिज ब्लोक की बारे में कि बेसिक बोडिज ब्लोक किस तरह से बनाया जाता है कि हमारे पास क्या है मेजर्मेंट है चेस्ट है 32 सोल्डर है 6.5 या 6 एक बटा 2 नेचरल बेस्ट है 16 और बोडिज लेंथ है 30 कि 0 to 1 इसकी बोडिज लेंथ है कि 0 से 2 तक हमारे बोडिज लेंथ है और 0 to 1 1 4th of chest है 0 to 2 नेचरल बेस्ट लेंथ इसक्वायर आउट ओफ 4 5 6 और 7 तो सबसे पर हम 0 to 1 अपनी बोडिज की लेंथ लेते हैं कि 0 to 1 4th of chest लेते हैं 0 to 3 नेचरल की वेस्ट लेते हैं इसके आउट की 4 5 और 6 है कि 2 और 5 कि 2 और 5 वन हाफ और चेस्ट प्लस 2 सेंटीमेटर लेह हमने और 0 to 8 की 0 to 8 0 to 8 और 4 2 और 9 की 2 और 2 और 9 वन हाफ ओस्ट प्लस 2 और 9 वन हाफ ओस्ट लेते हैं 124 of chest और 1.5 इंच शोल्डर शेप इसकी जो है 8 से 8 और 15 कि यहां से यहां तक कि 0 to 13 कि 0 to 13 कि 0 to 13 है और 0 to 14 कि 0 to 13 इक्वल है और 0 to 14 दोनों इक्वल है कि 1 12th of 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 chest 0 to 10 कि 0 to 10 एक वन बटा फोर्थ of chest प्लस वन सेंटिमेटर स्कॉर्ड डाउन तू 11 to 12 कि 11 to 15 और 11 to 16 दोनों इक्वल है लेकि इनमें एक वन इंच की वन इंच कर फोर्दा शेप इन दोनों की वन इंच की शेप दी गई है 7 is the midpoint of the 9 to 15 कि 7 जो है इनका midpoint कि 17 जो है इनका midpoint है वो किसका है 99 का और 15 का midpoint है 7 to 18 कि 17 जो जो 18 है इनके वन सेंटिमेटर कि इन दोनों के बीच में वन इंच की शेप दी गई है कि इनमें जोइन है कि 15 18 and 15 to 13 कि 15 15 18 और 15 और 13 कि यह इसकी जोइंट दिया गया है इसका जोइन जोइन दिया है इसका जोइन दिया है इसका कि 22 22 कि 22 990 को दा बैग नेग कि हमारे पीछे की बैग नेग की सेप है कि 23 23 23 है 23 मिट पॉइंट कि 23 है मिट पॉइंट कि 24 को और 21 का मिट पॉइंट है कि जोइन 21 23 और 10 पॉइंट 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 वेंट पॉइंट पॉइंट कि आसे